कभी-कभी आपका सबसे अच्छा इन्वेस्टमेंट वो होता है जो आप नहीं करते हैं, क्योंकि आप कंफ्यूज्ड रहते हैं कि आपके लिए सही इन्वेस्टमेंट कौन सा है और किसमें आपका इन्वेस्टमेंट होना चाहिए। लाइक देखिए, म्यूचुअल फंड के अंदर इन्वेस्टमेंट होना चाहिए या फिर Stock market के अंदर इन्वेस्टमेंट होना चाहिए, या फिर देखिए रियल एस्टेट, फिक्स्ड डिपॉजिट, या फिर जो गवर्नमेंट स्कीम होता है national pension scheme NPS, या फिर पब्लिक प्रोविडेंट फंड पीपीएफ, या फिर सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड एसजीबी। यानी देखिए, जब आप नहीं जानते हैं ना कि पैसों की देखभाल कैसी करनी है, यानी इन्वेस्टमेंट कैसे करनी है, तो फिर पैसा आपसे दूर रहेगा। नमस्कार, मैं विजय कुमार, बिजनेस कंसल्टेंट। इसीलिए मैं आपको बताऊंगा mutual fund versus other investment, यानी म्यूचुअल फंड के अंदर क्या बेनिफिट्स और क्या पिटफॉल होता है वर्सेस Stock market और national pension scheme, उसके अंदर क्या बेनिफिट और क्या पिटफॉल होता है। देखिए, एक बेहतरीन कंपैरिजन आपको देखने को मिलेगा। जब आप वीडियो को लास्ट तक देखेंगे ना, तो यकीनन आपको एक अंडरस्टैंडिंग आ जाएगा कि आपके पास जो पैसा है अपने क्षमता के हिसाब से उसे कहाँ पे इन्वेस्टमेंट करनी चाहिए। तो फिर चलिए शुरुआत करते हैं, परंतु वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, अगर आपको पसंद आए तो लाइक और शेयर जरूर करें। तो सबसे पहले देखिए mutual fund versus stock market. देखिए, या तो आप अपने पैसे को म्यूचुअल फंड के थ्रू मार्केट में इन्वेस्ट करते हैं या फिर आप मार्केट में डायरेक्ट स्टॉक खरीद लेते हैं। फॉर एग्जाम्पल देखिए, आप रिलायंस का स्टॉक खरीद लिया या फिर टाटा कंसल्टेंसी का स्टॉक आप खरीद लेते हैं या फिर आईसीआईसीआई एचडीएफसी का स्टॉक आप खरीद लेते हैं। तो इस तरीके से जब आप स्टॉक खरीद लेते हैं ना, तो आप डायरेक्ट मार्केट में इन्वेस्ट करते हैं। परंतु म्यूचुअल फंड की अगर हम बात करें तो म्यूचुअल फंड एक पूल होता है और पूल के माध्यम से निवेश होता है। तो सबसे पहले रिस्क की अगर हम बात करें तो म्यूचुअल फंड के अंदर आप अपना रिस्क को चूज कर सकते हैं कि मैं लो रिस्क में इन्वेस्टमेंट करना चाहता हूं या फिर सुपर रिस्क में इन्वेस्टमेंट करना चाहता हूं। आप अपना प्रोफाइल के हिसाब से रिस्क को सिलेक्ट कर सकते हैं। परंतु जब आप Stock market में डायरेक्ट इन्वेस्ट करते हैं ना, तो ये कंप्लीट रिस्क टेकिंग होता है, यानी हंड्रेड परसेंट रिस्क होता है। परंतु अगर आप बहुत बड़ी कंपनी की शेयर खरीदेंगे, लाइक रिलायंस का शेयर खरीद रहे हैं, जिसके अंदर रिस्क कम होगा क्योंकि कंपनी बहुत बड़ी है, जिसको ब्लू चिप Stocks कहते हैं। परंतु अगर आप कोई छोटी कंपनी का Stocks खरीद लेते हैं तो उसमें रिस्क ज़्यादा होता है। अब रिटर्न को देखिए, म्यूचुअल फंड एक अच्छा रिटर्न देता है, लाइक छः सात परसेंट से लेकर अठारह परसेंट तक रिटर्न मिल जाती है। बट स्टॉक जो है ना, स्टॉक के अंदर देखिए एक्सट्रीमली हाई रिटर्न मिलने की उम्मीद होती है। अगर आप एक सही स्टॉक पकड़ लिया सही टाइम पे और उसके साथ बहुत सालों तक आप बने रहे और कंपनी ग्रो करती रही, तो आप बहुत अच्छा रिटर्न कमा सकते हैं। इसके बाद देखिए नॉलेज, अगर आप म्यूचुअल फंड पे इन्वेस्ट करते हैं और आपको ज़्यादा नॉलेज नहीं है तभी चल जाएगा, क्योंकि जब आप म्यूचुअल फंड पे इन्वेस्ट करेंगे तो वहाँ पे एक फंड मैनेजर होता है जो कि आपके पैसे को मैनेज करेंगे, जिनके पास बहुत नॉलेज होता है। परंतु अगर डायरेक्ट आप स्टॉक पे इन्वेस्ट कर रहे हैं तो आपको पूरी अंडरस्टैंडिंग के साथ टेक्निकल एनालिसिस, फंडामेंटल एनालिसिस, इन सब के साथ मार्केट में घुसना पड़ेगा, तभी जाके आप एक अच्छा इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं।
ओनरशिप अगर देखा जाए तो देखिए म्यूचुअल फंड के थ्रू अगर किसी कंपनी में निवेश होता है तो उस कंपनी में आपका डायरेक्ट ओनरशिप नहीं होता है, परंतु अगर आप शेयर खरीदते हैं ना तो आप उस कंपनी का एक पार्ट ऑफ ओनर बन जाते हैं अपने शेयर के हिसाब से। अब देखिए वोलेटिलिटी यानी ऊपर नीचे की मूवमेंट। अगर आप म्यूचुअल फंड को देखेंगे ना तो बहुत स्टेबल होता है, ज़्यादा ऊपर नीचे नहीं होता है। परंतु stock market में क्या होता है, एक स्टॉक कभी-कभी दिन में 20% ऊपर चला जाता है तो कभी-कभी एक दिन में 20% नीचे भी चला जाता है। अगर हम कन्वीनियंस की बात करें तो म्यूचुअल फंड पे इन्वेस्टमेंट करना बहुत ही कन्वीनियंट है, क्योंकि एक फंड मैनेजर होता है जो कि आपकी हर एक इन्वेस्टमेंट को मैनेज करते हैं। परंतु stock market के अंदर देखिए आपको खुद को बैठ के मॉनिटर करना पड़ेगा और कंपनी का हर क्वार्टरली रिजल्ट जब आएगा ना तो आपको देखना होगा अच्छा आया बुरा आया, क्योंकि उसके हिसाब से फिर आप डिसीजन लेंगे कि उस स्टॉक को रखना चाहिए या नहीं रखना चाहिए। अब चार्जेस देखिए, अगर आप म्यूचुअल फंड पे इन्वेस्ट करते हैं तो आपको चार्जेस देने होते हैं like brokerage cost, entry load, exit load, management cost, ये कुछ कॉस्ट आपको लगते हैं। परंतु अगर आप डायरेक्ट स्टॉक में इन्वेस्ट करते हैं ना तो सिर्फ शेयर खरीदने की ब्रोकरेज लगती है और कोई चार्जेस नहीं लगती है। अब देखिए पोर्टफोलियो मैनेजमेंट, देखिए म्यूचुअल फंड के अंदर वो फंड मैनेजर कौन सा शेयर को खरीद रहा है उसमें आपका कोई अथॉरिटी नहीं होता है, परंतु शेयर के अंदर आपका खुद का पोर्टफोलियो होता है और आप डायरेक्ट मार्केट में इन्वेस्ट कर सकते हैं, यानी कभी भी आप शेयर को खरीद सकते हैं और कभी भी शेयर को बेच सकते हैं। अब दूसरा देखिए mutual fund versus national pension scheme. सबसे पहले देखिए रिस्क, जो कि म्यूचुअल फंड का जो रिस्क है ना ये national pension scheme से ज़्यादा होती है, यानी nps ये एक लो रिस्क इन्वेस्टमेंट प्लान है क्योंकि ये गवर्नमेंट बैक्ड है, लाइक पीपीएफ की तरह ये इन्वेस्टमेंट होता है। और रिटर्न देखिए म्यूचुअल फंड पे जो रिटर्न होती है ना 6% से लेके 18-20% तक चले जाती है, परंतु nps में जो रिटर्न देखा गया है एवरेज 8 से लेके 10% रिटर्न होते हैं। इसके बाद देखिए फ्लेक्सिबिलिटी, जो कि म्यूचुअल फंड के अंदर आपको जब भी पैसों की जरूरत हो आप निकाल सकते हैं, यानी एक क्लिक और 2 दिन के अंदर आपके पास पैसा आ जाता है। परंतु nps इस प्रकार की कोई फ्लेक्सिबिलिटी ऑफर नहीं करती, यानी प्रीमेच्योर विड्रॉल पॉसिबल है परंतु कुछ सर्टन रेस्ट्रिक्शन भी होता है। एक्चुअली देखिए मैक्सिमम आपका जो पैसा है ना ये रिटायरमेंट पे ही मिलता है, परंतु 3 साल कंट्रीब्यूशन करने के बाद आप 25% आपका टोटल कंट्रीब्यूशन से विड्रॉल कर सकते हैं। सपोज आपने टोटल कंट्रीब्यूशन 1 लाख करी है और ये धीरे-धीरे बढ़ते हुए 3 लाख की अमाउंट हो गया है, परंतु आपका कंट्रीब्यूशन कितना है 1 लाख हुआ है, तो उसका 25% यानी 25,000 आपको मिलेगा। और ये भी देखिए आपकी कोई इमरजेंसी में आप विड्रॉल कर सकते हैं। अब देखिए टैक्सेशन, देखिए म्यूचुअल फंड के अंदर जो आपके कैपिटल गेन आते हैं ना, short term capital gain, long term capital gain, उसमें टैक्स लगते हैं। परंतु nps देखिए, nps जो कि ट्रिपल ई कैटेगरी में आता है, लाइक पीपीएफ, ईपीएफ की तरह ये भी ट्रिपल ई कैटेगरी में आता है, यानी एग्जेम्प्ट, एग्जेम्प्ट, एग्जेम्प्ट। लाइक जब आप इन्वेस्ट कर रहे हैं उसमें आपको कोई टैक्स नहीं लगते हैं, और जब आपका पैसा कंपाउंड होता है यानी हर साल जो भी इंटरेस्ट मिलता है, जो भी हमारा रिटर्न बनता है, उसमें कोई भी टैक्स नहीं लगता है। और फाइनली देखिए जब आप पैसा निकालते हैं ना मैच्योरिटी स्टेज पे, उस टाइम पे भी कोई टैक्स नहीं लगता है। अब देखिए लॉक इन पीरियड, नॉर्मली देखिए म्यूचुअल फंड पे लॉक इन पीरियड नहीं होता है। अगर आप इक्विटी लिंक्ड सेविंग स्कीम खरीद रहे हैं टैक्स बचाने के लिए तो फिर 3 साल का लॉक इन होता है।
परंतु nps में देखिए आपका लॉक इन होता है जब तक आपका उम्र 60 नहीं हो जाती। अब देखिए इक्विटी एक्सपोजर, म्यूचुअल फंड पे इक्विटी एक्सपोजर देखें ना तो आप प्योर इक्विटी फंड अगर चूज करेंगे तो 100% मार्केट में एक्सपोजर होगा, परंतु nps में देखिए 50 से लेकर 70% के बीच में आपका इन्वेस्टमेंट मार्केट में किया जाएगा। तो ये था कुछ डिटेल और मुझे उम्मीद है कि ये कंपैरिजन को देखने के बाद आप एक सही डिसीजन ले पाएंगे अपने इन्वेस्टमेंट को लेके। और ऐसे इन्वेस्टमेंट के ऊपर अगर और भी कंपैरिजन करते हुए आप वीडियो देखना चाहते हैं तो फिर इस चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए। और हाँ, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो लाइक और शेयर जरूर करें। तब तक के लिए मैं विजय कुमार आप सभी लोगों को हृदय की गहराइयों से बहुत बहुत धन्यवाद।